आजकल के student में जो है बात माइंड में घुसता क्यों नहीं है? और पढ़ाई जब करते हैं तो वो जो है हमेशा के लिए याद नहीं रहता। लेकिन जो है ना वो हम लोग क्या करते हैं, फिल्म देखते हैं तो वो ज़िंदगी भर याद हो जाता है। कभी भी एक साल दो साल पहले वो मूवी देखे हुए हैं और अभी देख रहे हैं तो वो मूवी पता चल जाता है कि यह मूवी हम देख चुके हैं। क्यों ऐसा क्यों होता है? और पढ़ाई जब करते हैं तो वो पढ़ाई हम सबको याद नहीं रहता। और क्या होता है, दस दिन में पाँच दिन में हम वो चीज़ पढ़ा हुआ भूल जाते हैं। इसका क्या कारण है? हम लोग जब पढ़ते हैं ना तो उस टाइम क्या होता है देखिएगा, उस टाइम जो होता है हमारा मेन मेमोरी जो फोकस होता है वो मेन मेमोरी जो हमारा पढ़ाई पर होता है। लेकिन जो एक बैकग्राउंड मेमोरी होता है ना वो कहीं और चल रहा होता है। माइंड में जो दूसरी बातें चल रही होती है वो हम लोग लाने का कोशिश करते हैं और मेन मेमोरी जो होता है वो ध्यान देता है पढ़ाई पर। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, जब मूवी देखते हैं तो फ्लो स्टेट में चले जाते हैं। पंद्रह मिनट बाद दस मिनट बाद जब देखते हैं तो फ्लो स्टेट में चले जाते हैं और वहाँ उस सिचुएशन में क्या होता है, मूवी देखते देखते उसी के कैरेक्टर में हम लोग ढल जाते हैं। लेकिन होता क्या है, यहाँ पे पढ़ने के टाइम में मैन मेमोरी फोकस तो कर रहे हैं हम लोग पढ़ाई पर, लेकिन जो है ना वो बैकग्राउंड मेमोरी कहीं और चल रहा होता है। इसलिए हमारा जो है लॉन्ग टाइम मेमोरी काम नहीं करता। और लॉन्ग टाइम मेमोरी को काम कराने के लिए मैन मेमोरी का फोकस और जो है बैकग्राउंड मेमोरी का फोकस दोनों को एक जैसा यूटिलाइज करना होगा, दोनों को एक जगह पर करना होगा, तब जाकर हमारा जो है वो लॉन्ग टाइम जो है सबकॉन्शियस माइंड में सारा बात चला जाएगा।